एक तरफ है cbse का स्केड्यूल टाइम की फिफ्टींथ फेब से स्टार्ट हो जाएंगे इस साल के बोर्ड exams, और दूसरी तरफ है यार ये इंडिया के कोविड रिपोर्ट, कोविड केसेस की रोज लास्ट थर्टी डेज का अगर हम स्टैटिस्टिक्स देखें तो रोज 150 टू 200 केसेस, नए केसेस आ रहे हैं। अब हमें एज अ स्टूडेंट क्या करना है? जैसे मैंने तुम्हें प्री बोर्ड्स वाली वीडियो में सच बोला था, भले उस पर कई हेट कमेंट आए कि ये स्कैम कर रहा है, ये तुम्हें नहीं पढ़ने को बोल रहा है, बट जो बात सच थी एज अ बड़ा भाई तुम्हें जो समझाने वाली चीज थी वो तुम्हें समझाई, और अब तुम्हें प्री बोर्ड्स के बाद वही चीज सच भी लगी होगी। अब इसके बाद इस सिचुएशन में हमें क्या करना है, इस पर भी यार बिल्कुल ऑनेस्ट एडवाइस मेरी सुन लो प्लीज, तीन मिनट की वीडियो एंड तक देखना। सबसे पहले जितने भी लोग, जितने भी लोग डरे हुए हो कि अभी datesheet आ रही है, अभी datesheet आ रही है, कब datesheet आएगी, कब एग्जाम होगा, वो सब थोड़ा शांत हो जाओ और प्रिपरेशन पे फोकस करो। प्रिपरेशन में तुमने देखा कि एक्टिविटीज से क्वेश्चंस आ रहे हैं इस पर, और जितने भी नोट्स हमने अपलोड किए हैं ना, ये सारे क्रिस्प नोट्स हैं, cbse टॉपर के साथ बैठ के बनाए गए नोट्स हैं, और सारी की सारी एक्टिविटीज को उसमें इंक्लूड किया गया एक्टिविटी के नंबर के साथ। तो इन नोट्स को जरूर एक बार पढ़ लेना, जो भी चैप्टर तुम प्रिपेयर कर रहे हो साइंस का, सारे नोट्स टेलीग्राम चैनल पे डाल दिए हैं, नो बकवास नाम है, तुरंत जाके ज्वाइन कर लो। अब हम देखते हैं कि ये datesheet वाले लफड़े पे करना क्या है। अगर बात करें कोविड केसेस की, तो हाँ कोविड केसेस बढ़ रहे हैं, बढ़ रहे हैं, बट इतनी भी स्पाइक से नहीं बढ़ रहे हैं कि तुम अपनी प्रिपरेशन रोक दो। जेन्युइन चीज यही रहेगी कि तुम सिर्फ और सिर्फ अपनी प्रिपरेशन पे ध्यान दो, सिर्फ अपनी प्रिपरेशन पे, किसी भी update पे नहीं, किसी भी चीज पे नहीं। क्योंकि जब cbse ने खुद बोल रखा है कि स्केड्यूल डेट है फिफ्टींथ फेब, तो उस फिफ्टींथ फेब को दिमाग में रखो। और जो लोग कह रहे हैं कि फिफ्टींथ फेब नहीं और पहले होगा, ये बिल्कुल इंपॉसिबल है। और जो लोग कह रहे हैं फिफ्टींथ फेब नहीं फिफ्टीन मार्च जाएगा, तो इतना भी लेट एग्जाम नहीं खींचता है, क्योंकि फिफ्टीन फेब से तुम्हारे रहेंगे ऑप्शनल सब्जेक्ट्स और लैंग्वेज सब्जेक्ट्स के एग्जाम, जो काफी रीजनल लैंग्वेज के exams होते हैं। फिर उसके बाद फर्स्ट मार्च से एस्टिमेटेड डेट फर्स्ट मार्च से तुम्हारा इस साल का बोर्ड एग्जाम शुरू हो जाएगा, अगर कोविड इंटरफेयर नहीं करता है, जो अभी की पेस को देख के लग रहा है कि इंटरफेयर नहीं करेगा, और हमें यही इमेजिन करके चलना है कि इंटरफेयर नहीं करेगा, तभी हम अपनी प्रिपरेशन अच्छे से कर पाएंगे। और जो भी चाहिए तुम्हारी प्रिपरेशन में, चाहे वो नोट्स हो या फिर ये वर्कशीट्स हो, इन वर्कशीट्स में हमने एमसीक्यूज दिया है क्योंकि ट्वेंटी परसेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे, फोर्टी परसेंट सब्जेक्टिव आएंगे, इसके लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस दिए हैं और केस बेस्ड क्वेश्चंस भी दिए हैं। ये वर्कशीट्स भी टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, नो बकवास, सर्च करना टेलीग्राम पे जाके, सारे मटेरियल्स फ्री हैं यार, डाउनलोड कर लेना। फ्री मटेरियल्स की वैल्यू करना सीखो, क्योंकि काफी मेहनत करके बनाए गए मटेरियल्स हैं और सिर्फ इस साल के पैटर्न पर स्पेशली बनाए गए मटेरियल्स हैं, जिस तरह से बनाए हैं ये एनिमेटेड लेक्चर, सोशल के एनिमेटेड लेक्चर्स भी बना रखे हैं। तो जाओ सबको देखो, शेयर करो, और फिर क्या, अबे जाना, जा पढ़ ले।